आज का टॉपिक है टाइप्स ऑफ preference share. इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया हुआ है एक्चुअल में preference share किसे कहते हैं। इक्विटी शेयर, preference share और डिबेंचर के डिफरेंसेस पे हम लोगों ने बहुत डीपली डिस्कशन ऑलरेडी कर लिया हुआ है। मैंने बताया था कंपैरिजन करके एकदम आसान भाषा में मैंने आपको बताया था कि इक्विटी शेयर घरेलू घर के आदमी की तरह होते हैं, equity share holders. Preference share holders close relatives होते हैं। डिबेंचर होल्डर्स ये बाहरी व्यक्ति की तरह होते हैं जिनसे हमने पैसा उधार लिया हुआ है। तो कंपनी के साइड से अगर आप सोचोगे तो सीधी सीधी बात आपको यह समझ में आएगी कि इक्विटी शेयर होल्डर्स वो लोग हैं, ये घर के इंसान की तरह जिनसे हमने पैसा उधार लिया हुआ है, ये आपके फैमिली मेंबर से आपने एक तरह से पैसा उधार लिया हुआ है। preference shareholders वो हैं, इनको आप इस तरह ले सकते हैं कि आपने अपने क्लोज रिलेटिव से पैसा उधार लिया हुआ है। डिबेंचर होल्डर्स वो लोग हैं जिनके बारे में आप ये सोच सकते हो कि हमने किसी बाहरी व्यक्ति से पैसा उधार लिया हुआ है। चूंकि हर चैप्टर में इन बातों की जरूरत पड़ेगी आपको कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में, इसलिए कुछ और बातें पहले मैं ऐड कर दूं, फिर टाइप पर भी आ जाएंगे हम लोग तुरंत। टाइप को समझने के लिए इन बातों को भी थोड़ा समझ लें आप। जब भी हमें कभी पैसा लौटाना होता है ना, पैसा जब लौटाना होगा, ऐसे समझिए कि कंपनी बंद हो रही है, हर दृष्टिकोण से समझ लीजिए। कंपनी जब चल रही है तो क्या डिसीजन लेंगे, कंपनी जब बंद हो जाए तो क्या डिसीजन लेंगे। पहले यह समझिए कि कंपनी बंद हो रही है, कंपनी को बंद कर दिया गया है, सभी एसेट्स को बेच दिया गया है, अब हमें लायबिलिटीज की अदायगी करनी है। तो अब एक बात बताइए, सिंपल सी बात, कि अगर आप पैसा लौटाओगे तो सबसे पहले किसको लौटाओगे? बाहरी को, क्लोज रिलेटिव को या घर के व्यक्ति को? कॉमन सेंस लगा, ये रटने की जरूरत आपको कभी नहीं पड़ेगी। तो आप बताइए, अब आपका दिमाग अपने आप बता देगा कि सबसे पहले पैसा किसे लौटाएंगे? डिबेंचर होल्डर्स को, उसके बाद किसे? preference shareholders को, उसके बाद किसे? इक्विटी शेयर होल्डर्स को। ये सारी बातें मैं इसलिए भी डिस्कशन कर रहा हूं कि मुझे आपको बहुत आसान अंदाज से इसे समझाने, समझाना है। तो गौर करें, तो सबसे पहले हम डिबेंचर होल्डर्स को पैसा लौटाएंगे, उसके बाद equity sorry preference share holders को, और लास्ट में किसको? इक्विटी शेयर होल्डर्स को लौटाएंगे। डन। चलिए, कंपनी चल रही है, बहुत अच्छे पोजीशन में कंपनी काम कर रही है, आप सबसे पहले रिटर्न किसको दोगे? जैसा कि मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि डिबेंचर होल्डर्स पे हम क्या देते हैं? इंटरेस्ट देते हैं। Preference shareholders को क्या देते हैं? आ, डिविडेंड देते हैं। और इक्विटी शेयर होल्डर्स को क्या देते हैं? दोनों को डिविडेंड देते हैं। फर्क यह है कि Preference शेयर होल्डर को बता चुके होते हैं कि हम आपको कितना परसेंट डिविडेंड देने वाले हैं। इक्विटी शेयर होल्डर्स को ऐसा नहीं बताते आप। और इंटरेस्ट पे तो पक्का इंटरेस्ट का रेट तय कर देते हैं, इसमें तो कोई शक होना ही नहीं चाहिए। तो जब कंपनी चल रही है, कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा रही है, तो सबसे पहले इन तीनों में जो रिटर्न दोगे किसे दोगे? वेरी गुड, किसे? डिबेंचर होल्डर्स को। उसके बाद किसे दोगे आप? Preference shareholders को। और सबसे अंत में जो बचेगा वो इक्विटी शेयर होल्डर्स लेंगे। ज्यादा बचेगा तो भी लेंगे, नहीं बचेगा तो नहीं लेंगे, कम बचेगा तो कम लेंगे। मतलब लेंगे या नहीं लेंगे, दिया जाए नहीं दिया जाए, बट इक्विटी शेयर होल्डर्स का हिस्सा जो बचेगा वो ही रहेगा। यहां तक की बात बिल्कुल क्लियर होगी, कोई शक? I think नहीं। अब हम इसी इन्हीं में से एक पोर्शन Preference shares के प्रकार पे टाइप्स पढ़ाएंगे। अब यहां पे लिखा हुआ टाइप्स ऑफ Preference शेयर, ठीक है, लिखा हुआ है, हमने भी लिख दिया है, बट मेरा मानना है कि ये टाइप्स ऑफ Preference शेयर नहीं है। ये कह सकते हैं कि Preference शेयर के, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, एक थोड़ा छोटा सा एक एग्जांपल देता हूं, इससे आपको टाइप्स को समझने में आसानी होगी। आपके पास मोबाइल है ना, सभी मोबाइल तो आज के आज के दौर में यूज करते ही करते हैं। तो जो आपका मोबाइल है, अलग-अलग लोगों के मोबाइल, मोबाइल का में अलग-अलग फंक्शंस होते हैं, अलग-अलग फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा सकती हैं। जैसे कि एक एग्जांपल, इसी एग्जांपल को और अच्छे से समझाएं। आपके मोबाइल में, किसी के मोबाइल में कैमरा का जीबी, मतलब ये जो क्या होता है, पिक्सल, मेगा पिक्सल है ना, वो ज्यादा हो सकता है और कम हो सकता है। इसके लिए बेस्ट एग्जांपल, इसके लिए हम लोग एक बेस्ट एग्जांपल लेते हैं, कार का एग्जांपल लेते हैं। बहुत सारे टाइप की कार्स मार्केट में है। अब किसी कार में पावर स्टीयरिंग है, किसी में नहीं है। नॉर्मली आज के दौर में लगभग सभी कार्स में पावर स्टीयरिंग आने लगा है।
कुछ कार्स में पावर विंडो है ही नहीं, कुछ में फ्रंट में सिर्फ पावर विंडो है, बैक में नहीं है, कुछ कार्स में बैक में भी पावर विंडो है। तो जब आप कार खरीदने जाओगे ना, तो एक ही कार के अलग-अलग कई टाइप्स मिल जाएंगे आपको। वो बताएंगे कि आपको कौन सी वाली कार लेनी, सेम मॉडल में। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे आपको इसका प्राइस ज्यादा देना पड़ेगा, लेकिन कार एक्चुअल में इनके फंक्शंस अलग-अलग हैं, इसके फीचर्स अलग-अलग हैं। उसी तरह से यहां पे Preference Share है ना, Preference Share टाइप नहीं है, एक्चुअल में इसके फंक्शंस हैं। एक एग्जांपल मैं बताता हूं। पहला, जैसे कि एक इसे ले लीजिए, cumulative preference share and non cumulative preference share किसे कहता है। अब मैं उस बा, उन बातों को याद दिलाऊं, मैं उन बातों को याद दिलाऊं जो इससे पहले मैंने आपको एक एग्जांपल में बताया था कि Preference Shares को हम डिविडेंड देते हैं और उनका रेट पहले तय करके रखते हैं। बताया ना मैंने कि हम आपको इतना परसेंट डिविडेंड देंगे। अच्छा, इंटरेस्ट भी फिक्स पहले से करके रखते हैं कि इनको डिबेंचर होल्डर्स के लिए कि हम आपको इतना परसेंट डिबेंचर देंगे। तो जब दोनों को हमने पहले ही प्रॉमिस कर रखा है कि हम आपको इतना देंगे और आपको इतना देंगे, नाम ही तो फर्क है कि एक को हम कह रहे हैं कि तुम्हें हम प्रेफरेंस डिविडेंड देंगे और एक को कह रहे हैं डिबेंचर इंटरेस्ट देंगे डिबेंचर पे। बट दोनों को अगर हमने फिक्स ही कर रखा है, दोनों को पैसा ही देना है, तो तब तो दोनों बराबर हो गया। बराबर हुए नहीं हुए? लेकिन फिर भी हम Preference shareholders को एक क्लोज रिलेटिव की तरह ट्रीट क्यों कर रहे हैं, क्यों ना इसको भी बाहरी मान रहे हैं? उसके पीछे लॉजिक इन्हीं सब बातों की वजह से है। Cumulative preference share को हिंदी में कहते हैं संचयी पूर्वाधिकार अंश, समझ लो। अब इसका सेंस क्या है, देखिए, अगर आपको प्रॉफिट नहीं हुआ तो भी आपको डिबेंचर होल्डर्स को तो इंटरेस्ट दे देना है। मान लीजिए आप लॉस में गए हो तो भी डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट दे देना है। इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको एसेट्स बेचना पड़े तो बेच दो, डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा। ये बहुत सख्त लोग हैं, ये बाहरी लोग हैं, इनसे आपके, आपसे इनको कोई हमदर्दी नहीं है, इनको पहले इंटरेस्ट चाहिए तो चाहिए, आपकी हालत क्या है इससे इनको कोई मतलब नहीं है। ये किनकी बात कर रहे हैं हम, किनकी बात कर रहे हैं हम? बात अभी डिबेंचर होल्डर्स की कर रहे हैं।
बट ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स कैसे क्लोज रिलेटिव की तरह वो देखिए। अगर किसी साल आपको प्रॉफिट नहीं हुआ, सपोज प्रॉफिट हुआ ही नहीं, मजबूरी में आके आपको डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट देना पड़ेगा, लेकिन ये आपकी बात मान जाएंगे। अगर आपने कहा हुआ है कि हम आपको Cumulative preference share दे रहे हैं तो आपकी बात ये मान जाएंगे। आप इनको ये कहेंगे कि देखो इस बार प्रॉफिट नहीं हो पाया है, नेक्स्ट टाइम जब प्रॉफिट होगा तो हम आपका पिछले साल वाला जो प्रॉफिट नहीं दे पाए हैं वो जोड़कर हम आपको नेक्स्ट ईयर आपको प्रॉफिट दे देंगे। अगर उस नेक्स्ट ईयर नहीं हुआ है तो फिर अगली बार देंगे। मतलब जितना प्रॉफिट आपको मिलना चाहिए था, इन द सेंस जितना डिविडेंड आपको मिलना चाहिए था, अगर उतना नहीं मिला है अभी तत्काल तो आपका इकट्ठा होता रहेगा, लेकिन हम आपको जब, अ, प्रॉफिट हो जाएगा तो हम आपको एकत्रित करके कलेक्ट करके सभी को जोड़कर आपको दे देंगे। बात समझ में आई? तो है ना ये थोड़ा समझदार? यस या नो? अरे बोलते रहो, क-, करो, आप रिप्लाई दी कीजिए। देखिए अगर आप ऑफलाइन क्लास में बैठे हैं तो यस तो पक्का बोलिए, बोल्ड आवाज में बोलिए। मैं उन बच्चों को बताऊंगा जो वीडियोस देख रहे हैं, है ना, तो वो भी अपने आप बोलिए, आप महसूस कीजिए कि आप सामने हो हमारे, तो आप ज्यादा अच्छा कर पाएंगे। ये बहुत एक कह सकते हैं कि एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी है कि इसका एक आता है, आप जब बोलते हैं तो आप कनेक्टिविटी आपकी बनती है पॉइंट से, आप कनेक्ट ज्यादा होते हैं और समझते ज्यादा हैं, फिर, फिर समझिएगा। तो Cumulative preference share का मतलब क्या हुआ कि वैसा preference share जिस पर अगर प्रॉफिट ना मिल पाए, यानी डिविडेंड ना मिल पाए, तो उसका जो डिविडेंड मिला हुआ जो नहीं मिल पाया है वो अगली बार जोड़कर दिया जा सकता है, तो इसे हम क्या बोलेंगे? Cumulative preference share. बस इसी को बोलेंगे। इसका एक फंक्शन यानी इसकी एक खास बात इस शेयर की हो गई कि Cumulative preference share है, मतलब कि प्रॉफिट जोड़कर बाद में दिया जा सकता है। डिबेंचर्स में ऐसी स्थिति पैदा ही नहीं होगी, इसलिए कभी भी आप डिबेंचर के टाइप्स में कभी नहीं पढ़ोगे Cumulative डिबेंचर्स। इक्विटी शेयर में भी ऐसा नहीं पढ़ोगे क्योंकि इसकी जरूरत ही नहीं है ना। इक्विटी शेयर्स में भी इसकी जरूरत नहीं है, आप कभी नहीं पढ़ोगे Cumulative इक्विटी शेयर, क्योंकि इक्विटी शेयर में Cumulative होने का मतलब ही नहीं है। पहले ही कह रखा है हमने कि जो है वो आपका ही है। इक्विटी शेयर होल्डर्स को डिविडेंड कितना मिलेगा ये डायरेक्टर्स तय करेंगे, कंपनी के हित को और इक्विटी शेयर होल्डर्स को भी ध्यान में रखते हुए, मार्केट सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए। वो डिविडेंड पॉलिसी का मामला है, वो आगे आप B.Com पार्ट 3 में भी पढ़ेंगे, आगे की चीजों में आप डिविडेंड पॉलिसीज को समझेंगे।
अगर किसी Preference Share में ये वाली जो ये वाली फैसिलिटी नहीं है तो इसे क्या बोलेंगे हम? Non-Cumulative preference share. हमने जानबूझ के इधर चार और इधर चार रखा है, ये चार कंफर्म करो और ये चार अपने आप कंफर्म हो जाएगा। अदरवाइज बच्चे को आठ टाइप लगता है और मैं कहता हूं चार ही टाइप को समझना है, उसका नेगेटिव बात कर लेना कोई बड़ी बात थोड़ी है। तो Cumulative का उल्टा क्या हो गया? Non-Cumulative. अगर Cumulative वाला फंक्शन नहीं है इसका मतलब ये कौन सा Preference Share है? Non-Cumulative है। Am I right? Normally किसी डिबेंचर में ये चारों चीजें एक साथ पाई जाती है। एक एग्जांपल, जैसे कि नॉर्मली किसी कार में, नॉर्मली किसी कार में पावर विंडो, पावर स्टीयरिंग है ना, इस तरह से चाइल्ड लॉक, ये सारी चीजें नॉर्मली पाई जाती है। उसी तरह से नॉर्मली डिफरेंट डिबेंचर्स में ये चारों चीजें पाई जाती है। अगर एक आध फंक्शन नहीं है तो कोई बात नहीं है। ये उसी तरह से आइए नेक्स्ट पॉइंट है रिडीमेबल Preference Share. रटना नहीं है, आराम से समझना है और नहीं ओवर कॉन्फिडेंट होना है। रिडीमेबल Preference Share का क्या मतलब है? वैसा Preference Share जैसा कि नाम से लग रहा है, वैसा Preference Share जिसका रिडेम्पशन किया जाता है या किया जाना है या किया जाना पॉसिबल है, उसे बोलेंगे रिडीमेबल Preference Share. और अगर कोई ऐसा Preference Share जिसका रिडेम्पशन पॉसिबल ही ना हो, यानी जिसका रिडेम्पशन नहीं होना हो, उसे इरिडीमेबल Preference Share कहेंगे। जैसा कि लिखा हुआ इससे तो यही क्लियर है, लेकिन इसका डिफाइन इसको कुछ इस तरह नहीं करेंगे। इसका मतलब यह है कि ऐसा कोई भी Preference Share जारी किया नहीं जा सकता है इसका रिडेम्पशन पॉसिबल ही ना हो। मतलब इसको आप फिर से समझिए कि जब भी आप कोई Preference Share जारी करोगे तो उसका रिडेम्पशन तो करना ही पड़ेगा। आपको सर तो जब करना ही पड़ेगा तो इरिडीमेबल कंसेप्ट पॉइंट कहां से आ गया? It should not be written, it should be written directly कि preference share will be always redeemable. ये कंफ्यूजन आ रहा होगा आपके दिमाग में, आ रहा है नहीं आ रहा है? तो इसका, इसका रीजन भी है ना कि एक समय था कंपनीज एक्ट के अमेंडमेंट से पहले आप इरिडीमेबल Preference Share भी जारी कर सकते थे। ऐसे बहुत सारे, बहुत बाउंडेशन नहीं था, बहुत सारी चीजें हैं जो लगातार बदलती रहती है। जैसे कि आप शेयर्स को पहले डिस्काउंट पे जारी कर सकते थे, अब आप शेयर्स को डिस्काउंट पे जारी नहीं कर सकते हैं। हाँ, forfeited share can be issued at discount also, but normal share को आप डिस्काउंट पे जारी नहीं कर सकते। तो कभी इरिडीमेबल Preference Share जारी किया जा सकता होगा, इसलिए लिख दिया गया है। समझ रहे हो? इस समय, इस वक्त आप अगर Preference Share जारी करोगे तो रिडीमेबल ही होगा, ये गवर्नमेंट का कंडीशन है। और मैक्सिमम टाइम क्या होगा मालूम है?
कितना होगा बोलो? 20 इयर्स। ये मैक्सिमम टाइम है, आपको 20 साल के लिए, मैक्सिमम 20 साल के लिए आप Preference Share जारी कर सकते हो, उससे ज्यादा के लिए Preference Share जारी कर ही नहीं सकते आप। तो रिडीमेबल का मतलब समझते हो ना, रिडेम्पशन का मतलब भी समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? रिडेम्पशन का मतलब यह है डियर कि Preference Share की वापसी जब होंगे ना करना है तो इसे रिडेम्पशन कहते हैं। जब मैंने जारी किया हम लोगों ने, अब हमें इसको वापस करना है, है ना, तो इसी को रिडेम्पशन कहेंगे। तो आप कोई भी ऐसा Preference Share जारी नहीं करोगे जिसको आप ये कह दो कि भैया रिडेम्पशन नहीं होगा, ये कानून के खिलाफ है। अब आपके दिमाग में आएगा नहीं फिर भी मेरा मन कर रहा है कर दिए, तो नहीं कर सकते ना यार, आपको मना किया गया, नहीं कर सकते मतलब नहीं कर सकते, ये कानून के खिलाफ है। तो ये है इसके पीछे का उद्देश्य है। बहुत सारी चीजें जो ऐसे रूल्स बनाए गए हैं, बहुत सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए, एक तो कंपनी के हित को ध्यान में रखते हुए, जितने भी एक्ट्स के जितने भी सेक्शंस एंड सब सेक्शंस हैं, क्लॉज या सब क्लॉज हैं, इन सारी चीजों का क्या है मकसद मालूम है? जितने भी कंडीशंस लगाए जाते हैं, आप कभी ये ना समझें कि गवर्नमेंट पीछे पड़ी हुई है कंपनी के, नेवर। जस्ट इस तरह की बात है कि आपके पेरेंट्स आपको कहते हैं कि सुनो जल्दी सो जाओ रात में, तो आपके पीछे पड़े हुए हैं या आपके फेवर की बात कर रहे हैं? वो वो आपके प्लस की बात कर रहे हैं। आपको तत्कालीन ये चीजें खराब लगती है क्योंकि ये आपके मन के अगेंस्ट होता है। सरकार भी जितनी भी चीजें बताई रही है कंपनी के लिए, वो कंपनी के हित में है। अल्टरनेटिवली एक और हित है investors के हित में है, या फिर आप कह सकते हैं कि देश के हित में है। तो जितने भी रूल्स आप पढ़ेंगे उसको निगेटिव नहीं लेना, पॉजिटिव लेना। तो Preference Share क्या इरिडीमेबल जारी किया जा सकता है? नहीं। तो इसका मतलब यह है कि Preference Share जब भी जारी होगा तो रिडीमेबल ही होगा एंड मैक्सिमम टाइम कितना होगा? 20 इयर्स होगा। उसी तरह डिबेंचर, अब थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाकर बोलना, क्या डिबेंचर इरिडीमेबल, इरिडीमेबल जारी किया जा सकता है? बोलो, क्या डिबेंचर इरिडीमेबल जारी किया जा सकता होगा? हाँ, अब आपका कॉमन सेंस काम कर रहा है ना कि जब Preference Share जारी नहीं किया जा सकता तो डिबेंचर तो पक्का ही इरिडीमेबल जारी नहीं किया जाएगा। अपने आप समझ में आ रही है बात? इसके बाद अब एक और क्वेश्चन, क्या इक्विटी शेयर इरिडीमेबल जारी किया जा सकता होगा?
इक्विटी शेयर रिडीमेबल होता ही नहीं है। इसका मतलब इक्विटी शेयर इरिडीमेबल ही होता है। Am I right? Equity share redeemable होता ही नहीं है। एक साथ मतलब अभी हम लोग ना थ्री इन वन काम कर रहे हैं। और फिर मैं आपको रिपीट कर देता हूं, जब तक इन बातों को आप क्लियर नहीं करोगे, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का कोई भी चैप्टर आप क्लियर कर ही नहीं सकते, पॉसिबल ही नहीं है। इसलिए पहले इन बातों को पूरी तरह से कंफर्म कर लीजिए। और, और मैं आपको बहुत मतलब सोच समझ के ये बात बता रहा हूं, मैक्सिमम स्टूडेंट्स का ये बेसिक बात ही क्लियर नहीं रहता है। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में मैक्सिमम बच्चे का फोकस होता है अमलगमेशन पढ़ना है, है ना, होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी पढ़ना है। अभी ये बताओ, होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी जब आप पढ़ोगे ना, तो मेन बात ही वहां पे शेयर की उठेगी, वहां पे आएगा माइनॉरिटी, माइनॉरिटी इंटरेस्ट आएगा। माइनॉरिटी इंटरेस्ट कैलकुलेशन करने के लिए जब तक आपका ये कंसेप्ट क्लियर नहीं, आप कभी उसको सीख ही नहीं सकते, सवाल ही नहीं है। ये जस्ट इस तरह की बात है कि एक व्यक्ति ने यह कसम खाया कि हम एबीसीडी नहीं सीखेंगे बट इंग्लिश सीखेंगे, पॉसिबल है नहीं। इसलिए मैं फिर कह रहा हूं, बार बार इसे जब तक ये कंफर्म ना हो जाए एक कदम आगे मत बढ़िए। और मुझे लगता है कि जिसने पहली बार ये लेक्चर सुना होगा या सुन रहे होंगे उन्हें भी इजीली समझ में आ जाएगा। क्लियर? आइए, participating preference share and non participating preference share, इसको समझो, इधर अपने आप क्लियर हो जाएगा, है ना। वैसे यहां पे इरिडीमेबल Preference Share में क्या लिख रहा है? नॉट पॉसिबल। क्या लिखेंगे? नॉट पॉसिबल। और रिडीमेबल Preference Share में लिखेंगे नेसेसरी। चलिए आइए, पार्टिसिपेटिंग, ये पार्टिसिपेट करने का मतलब जानते हो क्या होता है? शामिल होना, नाम से क्लियर है, पार्टिसिपेटिंग Preference Share। ये पता क्या है? जब कभी, क्योंकि ये क्लोज रिलेटिव की तरह है, ध्यान दीजिए, कौन है ये? क्लोज रिलेटिव्स की तरह है ये। इसको हम इस एग्जांपल के साथ लेते हैं कि मान लीजिए कुछ अच्छा डिश बनाया आपके घर में आपने, तो घर के लोगों के लिए तो बना ही है, अगर वो ज्यादा है, देखो ज्यादा है, एक्चुअल में होता यही है, तो आप क्या करते हो? अपने रिलेटिव्स को भी देते हो। देते हो क्या? उनसे शेयर करते हो, मतलब उनका भी पार्टिसिपेशन लेते हो, सही या गलत? लेकिन अगर कुछ चीजें ज्यादा है तो बाहरी लोगों को नहीं देते हो आप, देते किनको? अपने घर वालों के अलावा किसे देते हो? रिलेटिव्स को देते हो। नॉर्मली पूरी दुनिया में यही कल्चर है मेरे ख्याल से।
बाहरी को नॉर्मली ये सारी चीजें लोग नहीं देते हैं। ठीक उसी तरह से यहां पर क्या है कि अगर कंपनी को एक सर्टेन प्रॉफिट से ज्यादा होता है, लाइक प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को हमने क्या रखा है कि हम आपको 12% क्या देंगे, 12% डिविडेंड देंगे, और साथ में हमने ये कहा कि देखो 12% तो देंगे, नहीं होगा अगर किसी साल प्रॉफिट तो जोड़ कर देंगे अगली बार, लेकिन अगर हमें 12% से प्रॉफिट ज्यादा प्रॉफिट होगा ना, जितना 12% आपको प्रॉफिट दे दिया हमने, पहले तो हम डिबेंचर होल्डर्स को उसका इंटरेस्ट देंगे, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को उसका डिविडेंड दे देंगे, उसके बाद हम एक तय करेंगे कि सर्टेन प्रॉफिट से ज्यादा प्रॉफिट अगर होगा तो हम आपको ज्यादा भी दे सकते हैं। बात समझ रहे हो क्या? हम आपसे अपना प्रॉफिट शेयर करेंगे, अगर ज्यादा प्रॉफिट होगा, एक तय कर लेंगे कि इतना से ज्यादा कमाएंगे ना तो हम आपको और भी प्रॉफिट देंगे, 12% तो देंगे और ज्यादा देंगे। अगर ये वाली सुविधा आप दे रहे हो किसी डिबेंचर होल्डर्स को, तो उस डिबेंचर को क्या बोलेंगे? पार्टिसिपेटिंग प्रेफरेंस शेयर। और अगर इस तरह की कोई सुविधा हमने नहीं दिया है तो क्या बोलेंगे इसको? Non participating preference share. मेरे ख्याल से समझ में आ गया है या फिर एक्सप्लेन करूं? समझ में आ गया? एक सर्टेन प्रॉफिट से ज्यादा प्रॉफिट होने पर अगर हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जो हमने प्रॉमिस किया है उससे और ज्यादा प्रॉफिट दे दे रहे हैं तो इसे क्या बोलेंगे? पार्टिसिपेटिंग। और अगर नहीं दे रहे हैं तो नॉन पार्टिसिपेटिंग। अब आइए डिबेंचर होल्डर्स में पार्टिसिपेटिंग की बात आएगी क्या? नहीं। अरे यार तुम तो ऑलरेडी बाहर ही हो, हमें पता है कि अगर हमें प्रॉफिट नहीं होगा तो तुम मेरी जान ले लोगे लेकिन इंटरेस्ट ले लोगे, तो तुम्हें क्यों पार्टिसिपेट, इसमें पार्टिसिपेशन क्यों दे? सिंपल सी बात यही है ना, बिल्कुल क्लियर है, लॉजिकल बात है। अच्छा, क्या इक्विटी शेयर होल्डर्स के बारे में भी पार्टिसिपेटिंग पढ़ते हैं क्या? नहीं, इसके भी पार्टिसिपेटिंग की जरूरत ही नहीं है, जो एक्स्ट्रा है वो है ही उसका, इसका डेफिनेशन ही यही है, इसलिए वहां पे भी पार्टिसिपेटिंग की जरूरत पड़ती नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने अगर ढंग से देखें तो 6 पर लिया हम लोगों ने, बस 2-4 मिनट और देते हैं, खत-, खत्म कर लेते हैं कन्वर्टिबल प्रेफरेंस शेयर को। कन्वर्टिबल, नॉन कन्वर्टिबल, कन्वर्ट करना, कन्वर्ट करना मतलब बदलना, परिवर्तन, ऐसा ही है ना। तो जिन प्रेफरेंस शेयर्स को हम, अगर ये सुविधा रहती है कि हम आपके शेयर को इक्विटी शेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं तो वो कन्वर्टिबल है, और इक्विटी शेयर में कन्वर्ट नहीं हो सकता है अगर ये, तो नॉन कन्वर्टिबल है। अब कन्वर्ट होकर लो में तो नहीं आएगा ना कोई, हाई में जाएगा कि लो में आएगा? हाँ, हाई की तरफ जाएगा। तो जिस, जिन शेयर्स में ये फीचर होगी उसको हम शेयर में कन्वर्ट कर सकते हैं, इक्विटी शेयर में, तो वो कन्वर्टिबल नहीं कर सकता है तो नॉन कन्वर्टिबल। बात समझ रहे? मैंने यही कहा कि नॉर्मली सारे ये चार फीचर्स किसी शेयर में ऑलरेडी मौजूद होते हैं। हमने इसी दृष्टिकोण से इसको समझा है। अभी के लेक्चर में ओनली प्रेफरेंस शेयर के टाइप्स की बात नहीं की गई है। हर बार हमने उसका रिलेशन आपके इक्विटी शेयर से और डिबेंचर से भी बताया है। एक बार में अगर चीजें थोड़ा सा कंफ्यूजन रह गया तो दो बार, तीन बार, चार बार इसको कंफर्म करें और कंफर्म करें। और मेरा मानना है एक बार काफी है पूरी उम्र इस बात को याद रख पाने के लिए। मुझे नहीं लगता है कि इसको फिर आप भूल भी जाएंगे कभी। अगर एक दो बार रिपीट कर लें तो मैं कह रहा हूं कभी नहीं भूलेंगे। बहुत सारी चीजें आप नॉर्मली नहीं भूलते हो, है ना, अपने जिंदगी के वो पल, लाइक आपके बचपन का वो समय, अपने बचपन के दोस्त, नॉर्मली इनको भूलते हो आप? नहीं, क्योंकि इनको आप समझ चुके हो। तो, तो बस भूलते कब हैं हम? जब हम किसी चीज को समझते नहीं हैं। जो चीजें हम समझ लेते हैं उसे नहीं भूलते हैं। आज से चार साल पहले भी आपने कोई मूवी देखा होगा, उस मूवी का वो सीन, कुछ सीन आपको आज भी याद होगा, क्योंकि उसमें आपका ज्यादा इंटरेस्ट होगा। इसमें इंटरेस्ट जगाइए और ये भी आपको ऑलवेज याद रहेगा। इन सारी चीजों की मदद से हम आपके इसको और आसान बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए, मेरा ख्याल है आज के लिए इतना काफी है। Best of luck.